वेलकम फ्रेंड्स टू किचिन रिसाइब्स वित प्रीती आज मैं आप लोग के लिए एक बहुत ही टेस्टी और रेस्टरेंट स्टाइल पनीर की वेजेटेबल बताने जा रही हूं जो कि 50 रुपे की पनीर से मार्केट का जो डिस्टरेंट में 500 रुपे का एक बोल आपको पनीर मिलता है वो रेसिपी आज आज आप सब के सामने में रिवील कर रही हूं इसके लिए हमने पनीर के छोटे-छोटे क्यूप्स लिए और इस तरह से सैलो फ्राई कर लिया ज्यादा हमें लाल नहीं करना है इस पनीर की क्वांटिटी 200 ग्राम है देखे इस तरह से हम हलका पिंक होने तक फ्राई करके निकाल लेंगे अब एक बड़े साइज का प्याज लेंगे और एक टमाटर और एक सिम्ला मिर्च टमाटर टाइट होने चाहिए कड़े थोड़े और उनको भी हम छोटे-छोटे क्यूप्स में कट कर लेंगे और अंदर का बीज निकाल देंगे इस तरह से देखिए बस के वल हमारे पास उ अलग अलग कर लेंगे अब मसाले के लिए हमने एक बड़ा साइज का प्याज लिया चार छोटी लाइची चार लॉंग एक चोटा चमच जीरा आधा चोटा चमच काली मिर्च चार से पांच हरी मिर्च अपने टेस्ट के कॉर्डिंग और दस बारा कलियन लहसन की इसको हम लेंगे फाइन पेस्ट बनाएंगे इन सब का और एक बड़े साइज के टमाटर की भी प्यूरी हम अलग से कर लेंगे अब तड़के के लिए हमने आधा चोटा चमच धनिया लिया है एक छोटी स्थिक दालचीनी की और एक तेज पत्ता ये टमाटर हम प्यूरी बनाएंग अब धनिया हम जो है क्रस कर लेंगे इसको खल बत्ते में भी क्रस कर सकते है और इस तरह से बेलन से इसको हलका सा प्रेस करेंगे तो ये दो टुक्डों में तूट जाएगा अब दो से तीन चमच हमने सर्सो का तेल लिया कडाही में हीट कर लिया इसके बाद धनिया और ते अब धीमी आज पर हम भूनेंगे धनिया हमें एक्स्ट्रा पंच देता है ये फ्लेवर इससे बहुत अच्छा आता है जब धनिया भून जाता है और मुह में खाते समय आता है हल्का हल्का क्रंच तो ये डिफरेंट ही फ्लेवर देता है देखिए ओयल हमारे थोड़े-थोड़े उजाओट हो रहे हैं धीमी आज पर इस तरह से हम भून लेंगे जब तक कि तेल पूरी तरह से सेपरेट ना होने लगे जब सेपरेट हो जाले तेल, तब हम टमाटर की प्यूरी एड़ करेंगे इसे भी धीमी आज पर हम भून ले जब तक कि तेल ना सेपरेट हो तर तक मेरे चैनल किचिन रेसाइज विद प्रीती को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें सेर करना बिलकुल भी न भूलें और बेल आइकन हिट करें ताकि मेरी हर रेसिपीज आप तक पहुंचे और आप नई नई रेसिपीज को देख सकें देखिए हमारा तेल सेपरेट हो गया है इस स्टेज पर हम आधा छोटा चमच हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के एक वाडिग अड़ कर सकते हैं लाल मिर्च को आप चाहें तो एक्स्ट्रा भी एड़ करिए या कम कर दीजिए हमारे मसाले पूरी तरह भून गए हैं इसी स्टेश पर मैंने इसमें एक चमश नमक डाल दिया हम इसमें क्रीम एड करेंगे आप चाहे तो रेडिमेड की अमूल की क्रीम या कोई भी क्रीम होती है उसको एड कर दे मैंने इसमें घर की दूद से निकली मलाई यूज की है यह ही टेस्टी और फ्रेस होगी अब इसको भी हम भून ले रहे हैं मसालों के साथ इससे बहुत ही रिच टेस्ट आएगा ग्रेवी बिल्कुल थिक क्रीमी मार्केट में जो रेस्ट्रेंट में आप 500 में बोल में एक छोटे से बोल में मिलता है जिसमें दो से तीन लों का भी प कॉंटिटे में हम पनीर और उसे काफी कम पैसे में हम घर पर रेडी करेंगे यह देखिए हमारे ओयल सेप्रेट होने लगे हैं इस स्टेज पर हम सिम्ला मिर्च पहले डालेंगे मिर्च को हम एक मिनट के लिए भूनेंगे मिक्स करेंगे मसालों में फिर हम टमाटर के चंक्स जो हमने बड़े साइज में काट लिये हैं उसे एड़ करेंगे क्यूंकि टमाटर तोड़े जल्दी शॉप्ट होते हैं सिम्ला मिर्च उससे ज्याद़ टाइम लेता है और आनि इन सबसे जल्दी गलेगा अब जो प्याच के छिलके हमने अलग-अलग किये हुए हैं उसके एड़ करने की बारी इन सब को बारी-बारी से डाल करके एक एक दो-दो मिनट के लिए भूनेंगे और फिर लास्ट में हम इसमें अपना मेन इंग्रीडियन्ट पनीर एड करेंगे दिखिए सबसे पहले सिम्ला मिर्च डालने से और लास्ट में प्याल डालने से इनमें बैलेंस रहेगा यह नहीं कि कोई ज़्यादा गल गया और कोई कम गला इन्हें भून करके जब तक कि तेल थोड़े से सेपरेट और आपस में मिक्स ना हो जाए मसाले इसके बाद हम पनीर एड कर रहे हैं यह पनीर को भी हमने जो फ्राई करके रखा हुआ था उसको इन्हीं मसालों में हम मिला करके भून लेंगे ताकि मसाले हमारे पनीर में भी लिपट जाए और उनका अंदर तक फ्लेवरिंग हो जाए इससे पनीर बहुत टेस्टी बनेगा और मसाले बहनी अच्छे से कोठ होंगे आपस में इनमे टाईम ज्यादा नहीं देना है बस एक एक दोडो मिनट के लिए सारा क्योंकि हमें आनियन और कैप्सिकम इन सब को ज्यादा गलाना नहीं है क्रण्च बनाए रखना है आपको ज्यादा क्रण्च चाहिए तो इन्हें कम ही भूने दिखिए हमारे बच्चों को खाना है तो थोड़ा समय ज्यादा गला रही हूं क्योंकि एकदम कच्चे अनियन और कैपसिकम हमारे बच्चे नहीं खाते हैं अब इस स्टेश पर हम थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे पानी इतना ही होना चाहिए कि ग्रेवी की कंसिस्टेंसी अच्छी हो जाए और मसाले एक दूसरे के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए आपने मेरे चैनल को अभी तक लाइक सब्सक्राइब किया या नहीं नीचे दिये बेल आइकन को हिट जरूर करें ताकि हमारे सारी रेसिपीच के आप तक पहुंचें पनीर हमारे दो से तीन मिनिट के लिए धीमी आज पर पका लेंगे उसमें बस एक बॉयल आने देंगे ज्यादा देर हमें नहीं पकाने की जरूरत है देखिए हमारे पनीर बिल्कुल डन है न कितना यमी बिल्कुल अट्राक्टिब रेस्ट्रेंट्स जैसा अब इन्हें हम प्लेट कर लेंगे देखिए कितना हमें टेस्टी और यमी पनीर दिख रहा है इसकी गार्नेसिंग हम धनिया से कर लेंगे फ्रेस धनिया कितना अच्छा और अपीलिंग है